सेहत ऐसी ही है, वाकई कुछ लोग ज्यादा काम करते हैं और उनकी सेहत खराब है आजकल ज्यादातर लोग कम काम करते हैं और उनकी सेहत खराब है अगर आप इस धर्ती पर 200 साल पहले होते तो शारीरिक रूप से आप कम से कम आज से 20 गुना ज्यादा काम करते शारीरिक काम, निश्चित रूप से है न, आप यहाँ चल कर आते आप सब कुछ अपने हाथों से करते आप कम से कम 20 गुना ज्यादा काम करते मुझे लगता है मैं कम कह रहा हूँ, शायद सौ गुना ज्यादा तो अगर आप उतना काम कर रहे होते तो मैं कहता ब्रीक लीजिए फोड़ा आराम कीजिए फिलहाल तो शरीर का इस्तमाल ही नहीं हुआ है इस शरीर का इस्तमाल करके ही इसे स्वस्त रखा जा सकता है जब आप सेहत कहते हैं तो आप शारीरिक सेहत की बात करते हैं आपको इस शरीर को इस्तमाल करना चाहिए आप इसका जितना इस्तमाल करते हैं ये उतना ही बहतर होता जाता है तो सेहत सेहत के बारे में सबसे सरल चीज है, बस शरीर का इस्तिमाल करना अगर आप शरीर का परियाप्त इस्तिमाल करें, तो शरीर में खुद को सेहत मन्द बनाने के लिए हर चीज मौजूद है क्या इसका मतलब है, क्या यही सब कुछ है, मुझे और कुछ नहीं होगा, मैं बिलकुल ठीक रहूँगा मैं कहूँगा, अगर हम शरीरिक रूप से अपने शरीर का उतना इस्तिमाल करें, जितना हमें करना चाहिए तो इस धर्थी की 80 प्रतिशद बीमारियां बस गायब हो जाएंगी, 80 प्रतिशद, बाकि की 20 प्रतिशद में 10 प्रतिशद उस भोजन की वज़े से हैं, जो लोग खा रहे हैं अगर आप भोजन बदल दें, तो बीमारियां 10 प्रतिशद और कम हो जाएंगी मतलब सिर्फ 10 प्रतिशद बीमारियां बचेंगी जो कई अलगलग कारणों से हुई है एक है कर्म, दूसरा वातावरन हो सकता है और सिस्टम में अन्य चीजें हो सकती हैं जिनके बारे में कुछ किया जा सकता है सभी बीमार लोगों में से अगर 90 प्रतिशद सिर्फ शरीर का इस्तिमाल करने और सही खाना खाने से ठीक हो जाएं तो 10 प्रतिशद को आसानी से संभाला जा सकता है लेकिन फिलाल बीमारी की मात्रा इतनी बड़ी है क्योंकि हम अच्छे से नहीं खाते या हम बहुत अच्छे से खाते हैं और शरीर का अच्छे से इस्तिमाल नहीं करते इसके अलावा जीवन के अन्य पहलू है सरल शब्दों में कहें तो जैसे आप शरीर की कसरत करते हैं तो ये एक महीने में बहुत अच्छा काम करेगा अगर आप ऐसा अपने दिल के साथ करें तो ये अच्छे से काम करेगा अगर आप ये अपनी जीवन उर्जाओं के साथ करें तो ये अच्छे से काम करेंगी जब ये सभी चीजें अच्छे से काम करती हैं तो यही सेहत है तो आपको बस अपने शरीर, अपने दिमाग और अपनी उर्जाओं का इस्तिमाल करना है अगर इन तीन चीजों की अच्छी कसरत हुई है और ये संतुलित हैं तो आप सेहत मन्द होंगे अचानक से काम करने पर आप ठक सकते हैं लेकिन अगर आप अपने जीवन में काम धीरे धीरे बढ़ाएं शारीरिक, मानसिक और उर्जाओं अगर आप ये सभी काम करें तो सेहत आएगी आपका शरीर अच्छे से काम कर रहा है आपका मन अच्छे से काम कर रहा है और आपकी उर्जा दोनों को सहारा दे रही है ये सुनिश्चित कर रही है कि सब कुछ अच्छे से चल रहा है यही सेहत है सेहत कोई आइडिया नहीं है ये कोई medical idea नहीं है, medical शेत्र के लोग और medical ग्यान ज्यादा से ज्यादा ज़रूरी हो रहा है क्यूंकि हमने बहुत सी अस्वस्त जीवनशैलियां बनाई है दुनिया में इससे पहले कभी भी दवाई इतनी महत्वपूर्ण नहीं थी, जितनी आज है सिर्फ इसलिए क्यूंकि हम ज्यादा से ज्यादा बैठ कर काम कर रहे हैं और ज्यादा से ज्यादा बीमार हो रहे हैं सौ साल पहले जितना काम साट साल का आदमी करता था, उतना काम आज बीस साल का आदमी नहीं कर पाता इसका मतलब है हम मानवता को कमजोर बना रहे हैं झाल